हाई दोस्त गुड मॉर्णिंग जैहिंद हम लोग पुलिया गर्पन चुकोर के जंगल में घूच रहा हैं ट्रेकिंग के लिए मैक्स डियस एड्वेंचर की तरफ से अभी आप लोगों को देखाते हैं कितना घना जंगल है इसके उपर जील है बहुत सारे देखने लाइक च हुआ है हाई गोड मॉर्निंग मेरा नाम बालेश्वर कुमार है मैं धनबाद से हो और यह मैं पंचेगवट ट्रेकिंग के लिए आया हूँ और यह पूरे घने जंगल है यहां पे पूरे पहाड और मैं यह बहुत उपर क्योर जाने के लिए मैं सोच रहा हूं और मैं यह कश तक हमां बात करेंट है के हूँ यह आई द rapt कर्रा सबर्ड़ मैं फिर आपके सामने आगा है जैसे कि आप अपने करेंग के है जैसे कि आप देख सकते हैं काफी उचारी तक पहुंच चुके हैं लम्सब थोड़ा सा राखता ते हुआ बाकी असमान को छूती को देखिए उसके बाद मैं भी थोड़ा सा ठक चुका हो फिर भी ट्रेकिंग तो करना ही है हाई फ्रेंड गुड मॉनिंग मेरा नाम सुभम सर्मा मैं बावल आप योजम दुर्गम से आया हूं डिस्टिक ब्रदवान अभी इसके उपर जाना अभी रास्ता ढूंड रहा हूं मैं यह सब को गाइड कर रहा हूं ठीक है चलो फिर है राजय का जोपी आख वहां से हम लोगा टेंट सबसे बड़ा दिख रहा हूं है बड़ा मस्त लेकनि आपे जग अब हाँ है फ्रेंड जैसे कि हम लोग ने आधास ज्यादा रास्ता पार कर लिया है आप देख सकते हैं यह राजय का में गेट है जहां पर साइनिक लोग खड़ा हो करके सत्रू को देखने का या फिर कोई भी आदमी आए उसको देखते थे और बाकी फिर अंदर इनका किला है और उसके उपर भी काफी उचाई का पहाली है आप जैसे देख सकते हैं और किला बहुत बड़ा किला है आप चली अंदर आप तो आप डेख रहे हैं बहुत प्रांशिस बना लुए है जैसे आप देख रहे हैं यह पूरा खिला है जिसमें राज अब परिवार को रखा आता स्रुची जगा दा या जाता है यहां पर उनका रहने का बेवस्ता किया गया था, सारा चीज यहीं पर है, प्रासा चीला, और दिखते हैं, चल, यह उनका महल का यह है, डिजाइन बना हुआ, यह महल में, महल का परवेश चौर है, इंदा जाने का, जो काफी बंद हो चुका बहुत प्राणा है, फिर भी बंद हो चुगा है, जैसे यह देख रहे हैं, आप मोटा मोटा दिवाल, यह उनका बंडरी था, आईए, आगे दिखाते हैं, यह उनका परिवार का रहने का घर था, यह पुरा बना हुआ, और यह काफी बड़ा बना हुआ था, लेकिन इसके मरमत की नावजा से यह फुरा टुप चुका है, आईए, दिखाते हैं, जब सत्रों का आकरमान हुआ, तब किस तरह से इनको तहस नस कर देगा था, पूरा किला को, दिखाते हैं, और इसके बाद पर यह मेंडरस नहीं हो पाया, उसके वासे यह सही रा गया, यह दिखाते हैं आपको, यह राजा का पुत्री लोग रहते थ जो भी उनकी बेटिया थी, इसके अंदर ही आते थे वो, आईए, दिखाते हैं, इसका कारी-कारी, यह देखिए, उसमें का डिजाइन का, जो डिजाइन बनाया गया था, काफी खुब, बहुत खुब सुर्च यह दिजाइन है, और इसके एक खास्य सबसे बड़ी खास्यत क्या है, ना इसमें कोई सिमेंट डाला गया है, ना कुछ जगा, सिर्फ यह पत्थर के कटिंग पे, उसको बारिकी से सजा करके इसको उठाया गया है, आए चलते हैं दोस काफी बहुत खुब सुरत है, आए दिखाते हैं, आए देखते हैं, पहले राजा महराजा के परिवार रहा करते थे इसमें, उनकी बेटिया रहा करते थे, अभी देखिए यह पुरा हॉंड़िट प्लेस बन चुका है, तुरा डिरामना सा बन चुका है, उपर चमगादर देखिए, काफी सा स्नेक से इसके अंदर, नीचे का प्लेस देखिए, कितना तरामा हो चुका है, यह से महमान को, यह भी लगता है कि राज परिवार का महमान बन चुके है, यह होंटट, उनकी कच्छा में लटकते हुए चमगादलो को, यह बहुत ही डरामना हो चुका है, उनका रने का कच्छा, यह कितना डरामना हो चुका है, कितना चमगादलो का इसमें वास हो गया है, चमगादल है, आए दोस्त, आगे चलते हैं, आगे आपको दिखाते हैं, और महमें कितने साड़े दर्समेंग चीज है, और यह काफी बड़ा ठीला था, जैसे यह तो सुरुबात है, आगे चले दोस्त, मैं आपको देखाता हूँ, जैसे कि आप देख रहे हैं, यह आक्रमन के बाद तो नस्ट हुआ है, ना मेंडरनस के बाद इसको, मेंडरनस नहीं मिलने के बाद, यह पूरी तरह से पीडू की तरह इसमें आ गया, उसके बाद यह धीरी धीरी यह चीज लुप्ठ होते जा रहा है, आप देख सकते हैं, आए दिखाते हैं, इनका किला से कितना अच्छा द्रिश देखने को मिलता था, प्राकिर्टिक द्रिश, आए दिखाते हैं, आपको, जैसे कि आप देख रहे हैं, यह दुवार को, ऐसे काफी दुवार इसमें बने हुए हैं, दुवार पालो के लिए, आने जाने व्यक्तियों को नजर रखने के लिए, और यह इस पे एक वास्त पढ़ा हुआ था, जो अभी नहीं है, वो तूट चुका है, वो था सत्रियों जो नजर रखने के लिए, दूर से वो देख लेते थे, इनि यह इस किले का एक ऐसा खास्यत है, जो यह बीच जंगल में है, आप इसको नीचे से नहीं देख सकते हैं, यह किला आपको नीचे से नहीं दिखेगा, जब तक यह आप जंगल में परवेश्च ना करें, यह किल पर जिल के करब, जो काफी जंगलों से होका गुजरती है, जिलि से काफी दूर है यह जिल, भाग कर दो, जहाह कि जंगलों के बीच पर वेश्च करें हम लोग, कि आप देखें यह प्राणा टेक्निक है उस समय का राजा मारजय को दोरा बनाया कहा है ताकि जो पहाड से छोटी से पानी आते हैं उसको तरीके से नल की तरह उसको निकाला जा सके यह पहले बहुत संदर उनके समय में बहुत संदर यह बनाया हुआ था आप देख रहे हैं यहां पर निशान है अभी यह देवी का पैरो को निशान है यह क्या है यह तो प्राचिन बाते हो गई इसके बारे में तो हमें बिल्कुल कुछ जनकारी नहीं लेकिन यह बहुत अच्छा चीज देखने लाइक है आप देख सकते कितना बढ़िया यह चाप पड़ा हुआ इसमें करे यहरा बढ़ खबटो क्लारे में है कर दो लूत में, करेंगी करें, और वे यह favorites introduce यह लूत करेंगी कितना हिए। क्यूत कितना है कि मैं अजया को अजया कि आप आप दोस्तों आप जैसे देख रहे हैं ये छोड़े से प्लेस पर मामूली सा प्लेस है ये टूरिस प्लेस है उस पर डस्ट विन किये आप देख सकते हैं यह जो खुब चूर्ती है राजम माराजा के बनाया चीज है वह तो इसका से देजरे वह लुप्त हो जाएगा फुरा बरवाद हो जाएगा वह चीज तब आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जितना भी टूरिस्ट लोग आते हैं घूमने के लिए टूरिस्ट लेके आए लेकिन उसको एक डस्विन करकरके नीचे लिए करके डस्विन पॉइंट में डालके वह अपना इस टूरिस्ट प्लेश को है यह प्राकिर्तिक जो द्रिश्च है उसको आप बचाए है सबसे इसको हम बचा सकते हैं कैसे जो पत्ते की थाल आती है उसको यूज कर आएगा इस चीज को हम ले जाके नीचे डस्विन करेंगे ताल देंगे और आप सभी से निवेदाना कि जब भी आप टूरिस्ट प्लेश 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 घूमने के लिए तो आप पत्ते की थाल लेके आए बहुत थग्याब नहीं होगा अब हमसे चला नहीं जा रहा है अब हमसे चला नहीं जा रहा है अब हम लोग अपना ट्रेक खतम करने वाले हैं मैं अपना चार पांच स्टूडेंट को लेके पूरूलिया अगर पंचकूट पहाड का जो मिस्ट्रियस है तो उसको दिखाने लाए थे अच्छली इस जंगल में पहले तो और घना जंगल था तो अभी नेचर भी कम होने जा रहा है आदमी के बज़े से और फिर यहाँ प पास पहुंचाने के लिए वीडियो बनाने का अमलों का मकसद है एक्चुली यहाँ पर बहुत लोग इस ट्रैकिंग रूट पे पूरा रैपर फेके गया थार्मकल का प्लेटे फेके गया प्लीज इस सब मत कीजिए अगर आपको करना है आप इस सब चीज को डस्मीन कीजि यहां का उनका घर है हम लोग उसका घर में घुस रहे तो ध्यान रखिए उसका कोई और इस जंगल में प्लीज कभी भी अकेला मत आईए जब भी आएंगे कोई लोकल गाइड लेके आप आईए और यहां पर नाइट इस्टेर जंगल का बीच में मत कीजिए प्लीज आप नीचे टूरिस्ट जोन मना हुए है तो नीचे रिजॉर्ट है काफी तो उसमें आप लोग रह सकते हैं यहां पर सरकार द्वारा वववस्ता क्या गया है यहां खाने पीने का वववस्ता सब कुछ है इसका लोकेशन में टोटल चार-पांच रिजॉर्ट बन चुका है तो प्लीज आप वेलकाम सभी को यह एक्चुली ओष्ट पैंगल पुरूलिया जिला में है पुरूलिया जिला में इस जगा का नाम है गड़ पंचेकुट इसमें पहले राजा का एक सेत्र था यहां राजा का महल था सब कुछ था बहुत पुराना उनका फैमिली में अभी और यहां पर एक हंटेड प्लेस बन गया यहां पर मतला बहुत कोई लोकल जो लोग बोलते है मतलêtes बहुत ड़रबणा चीज बताते हैं किसके बारे में तो यहांपर एक मिस्टेरियास प्लेस बन चुके रह गया तो और घूमने के लिए सब से बड़ीया प्लेस इस च्ते करेंगे और यहां का weather बहुत beautiful है thank you and goodbye